Hello friends, very good morning to all of you and welcome. दोस्तों, बिहार B.Ed एडमिशन 2020 को लेकर बहुत ही बड़ा अपडेट आया है। अगर आप सेकेंड या थर्ड काउंसलिंग में शामिल होने वाले हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। साथ ही साथ जिन्होंने अभी तक काउंसलिंग फ़ी पेमेंट नहीं किया है, जिनका डेट मिस हो चुका था और वो काउंसलिंग में भाग नहीं ले पाए या फिर कॉलेज चॉइस नहीं कर पाए थे, तो वो दोबारा कॉलेज चॉइस कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको सेकेंड काउंसलिंग तक कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो थर्ड काउंसलिंग में शामिल होने के लिए आप अपने कॉलेज चॉइस को बदल सकते हैं। इसके लिए जल्द ही लिंक एक्टिवेट होने वाला है और इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आपको इसके संबंध में पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करने के बाद शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इसके लिए सबसे पहले आप अपना कोई भी गूगल ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और यहाँ पर सर्च कीजिए Kosi study dot com. नीचे आइएगा तो यहाँ पर आप सभी को एक अपडेट मिलेगा, Bihar C T B Ed twenty twenty big update for admission counselling. यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के पश्चात वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट पर क्लिक करके आपको इनमें से कोई खास जानकारी ही पढ़नी है तो आप खास जानकारी ही पढ़िए। यहाँ पर हम आपको ले चलते हैं लेटेस्ट अपडेट CET BEd 2020 उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए जो आवश्यक सूचना जारी की गई है। यहाँ पर क्लिक करने के पश्चात आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से नोटिस आएगा। जिन अभ्यर्थियों का नामांकन किसी भी महाविद्यालय में अभी तक नहीं हो पाया है, यानी कि आपका मिस हो चुका है या फिर छूट गया है या फिर आगे आप शामिल होने वाले हैं, आपका नामांकन किसी भी तरह से अभी तक नहीं हो पाया है, तो वह पुनः अपने महाविद्यालय के चयन को 14 दिसंबर से 16 दिसंबर तक वेबसाइट के माध्यम से रीसेट कर सकते हैं। यानी कि आप अपने चॉइस को बदल सकते हैं अगर आपको अभी तक कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉलेज चॉइस करने में मिस किए थे, तो वो इस तरह से कॉलेज चॉइस कर सकते हैं। साथ ही साथ नया चॉइस को भी दे सकते हैं और पुराने चॉइस को डिलीट भी कर सकते हैं। यानी कि आप अपने कॉलेज के चॉइस को बदल सकते हैं। साथ ही साथ जो अभ्यर्थी रीसेट नहीं करेंगे उनका पूर्ववत यानी पहले से जो कॉलेज चॉइस किया हुआ है वही बना हुआ रहेगा। तो ये जो है स्टूडेंट का मांग था कि थर्ड काउंसलिंग में नया कॉलेज चॉइस करने का ऑप्शन दिया जाए, तो इसको लेकर के यहाँ पर अपडेट आया है। साथ ही साथ जिन अभ्यर्थियों ने अभी तक काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है, यानी कि आप एग्जाम पास आउट हुए उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन करवाना था लेकिन आपको याद नहीं रहा या फिर आप किसी भी तरह से मिस कर दिए और रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाए, तो आप जो है 750 रुपया फ़ी या फिर जिसके लिए जितना फ़ी था वो फ़ी पेमेंट करके जो है आपको 14 दिसंबर से 16 दिसंबर तक फ़ी पेमेंट करना है।
तो फी पेमेंट करके काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। साथ ही साथ 14 दिसंबर से 16 दिसंबर तक कॉलेज चॉइस भी कर सकेंगे, जिसके माध्यम से आप सभी को थर्ड काउंसलिंग में कॉलेज अलॉट किया जाएगा। तो चलिए सभी लिंक प्राप्त करने के लिए और विस्तृत जानकारी प्राप्त करने के लिए हम इस क्लिक here पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं सारा लिंक यहाँ पर नीचे आ चुका है। यहाँ पर देखेंगे click here to download notice regarding registration and reset college of choice option for regular mode, यानी कि जो भी रेगुलर मोड के स्टूडेंट है वो अपना नया कॉलेज चॉइस दे सकते हैं। साथ ही साथ जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो रजिस्ट्रेशन करके वो अपना college choice first time select कर सकते हैं। तो जिसका नोटिस जो है आज दिनांक को जारी किया गया है 13 दिसंबर को। अब यहाँ पर नीचे देखेंगे तो इसके संबंध में जो यहाँ पर विस्तार से जानकारी दी गई है, तो क्लिक here पर क्लिक करके आप इस नोटिस को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो कुछ इस तरह से पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आप इस सूचना को पढ़ेंगे जो हम आपको अभी बता ही दिए हैं कि अपने महाविद्यालय के विकल्प को 14 से 16 दिसंबर तक वेबसाइट के माध्यम से रीसेट कर सकते हैं। अगर रीसेट नहीं करते हैं तो पूर्व वाला चॉइस ही बना हुआ रहेगा। अब यहाँ पर जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वो अपना रजिस्ट्रेशन करके फिर से कॉलेज चॉइस दे सकते हैं जिसका रजिस्ट्रेशन छूट गया था। अब यहाँ पर देखेंगे कि क्या-क्या सावधानियाँ आपको रखनी है। तो पहला पॉइंट यहाँ पर ये है कि फर्स्ट राउंड में या फिर सेकेंड राउंड में आपने एडमिशन ले लिया है, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अगर आपका हो चुका है और एडमिशन स्लिप बटन भी जनरेट हो चुका है, तो यहाँ पर उनको छोड़ करके सभी अभ्यर्थी अपना कॉलेज चॉइस ऑप्शन रीसेट कर सकते हैं, क्योंकि जिसका एडमिशन हो चुका है, पेपर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है, उनको यहाँ पर रीसेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर दूसरा पॉइंट ये है कि जिन अभ्यर्थियों ने अभी तक काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है वे भी अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, उनके लिए यह अंतिम अवसर होगा। तो बहुत सारे स्टूडेंट का मांग था कि थर्ड काउंसलिंग के लिए कॉलेज चॉइस का ऑप्शन फिर से देना चाहिए। तो यहाँ पर थर्ड पॉइंट है कि अभ्यर्थी कॉलेज विकल्प यानी कि कॉलेज चॉइस ऑप्शन जो होगा उसको रीसेट करने से पहले कॉलेज की रिक्ति भी अवश्य देख ले कि किस कॉलेज में कितना सीट खाली है, उसी अनुसार से आप कॉलेज को चॉइस करें, जिससे कि आपको ये पता चले कि अगर हम इस कॉलेज को चॉइस करेंगे तो इसमें हमको नामांकन मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो तदनुसार रिक्तियों को ध्यान में रखकर ही कॉलेज का चुनाव कीजिएगा। तो उसका भी लिंक यहाँ पर आपको नीचे हम बता देंगे कहाँ से देख लेना है। इसके बाद सभी अभ्यर्थी उन्हीं कॉलेज का चयन करेंगे जहां वे नामांकन के लिए इच्छुक हैं, ठीक ना। तो जो आपको पसंद होगा कॉलेज उसी के अनुसार से आपको कॉलेज का वरीयता देना है, जैसे कि शुरुआत में कॉलेज का चॉइस आप किए थे।
इसके बाद कॉलेज ऑप्शन डालते समय तीन बातों को ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है। पहला बात यह है कि कॉलेज जहां वे नामांकन लेना चाहते हैं उसी कॉलेज को चॉइस करें। दूसरा कि रैंक के आधार पर ही आप अपने कॉलेज को चॉइस करें। तीसरा यही है कि कॉलेज के रिक्ति यानी कि जो कॉलेज में सीट खाली है उसी कॉलेज को चॉइस करें। ऐसा नहीं है कि जिस कॉलेज में सीट खाली नहीं है उसको चॉइस कर देंगे, तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। तो इस तीन पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है और आप खुद से भी एक बार स्क्रीनशॉट लेकर के रीड कर लीजिए। अब जो आपका नेक्स्ट पॉइंट है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझिए। अभ्यर्थी को सूचित किया जाता है कि उनके द्वारा पूर्व में पेपर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भाग लिए गए अपग्रेडेशन का विकल्प अगर रखना है, जिन्होंने अपग्रेड किया है अगर उनको अपग्रेड का विकल्प रखना है तो उनको कॉलेज रीसेट करने का मौका नहीं मिलेगा। यदि अगर वे अपग्रेड का ऑप्शन हटाना चाहते हैं, यानी कि हटा करके वो अगर कॉलेज का नया चॉइस देना चाहते हैं तो आपका अपग्रेड हट जाएगा और नया कॉलेज का चॉइस दे पाएंगे। तो यहाँ पर साफ-साफ बताया गया है अपग्रेडेशन का ऑप्शन रखना है अथवा काउंसलिंग में कॉलेज चयन विकल्प को रीसेट करना है तो दोनों विकल्प की सुविधा एक साथ प्रदान नहीं की जाएगी। कोई एक ही ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर सकते हैं, या तो अपग्रेड में ही रहिए, अगर आपको अपग्रेड को छोड़ना है तो आप कॉलेज को रीसेट कर सकते हैं। तो ये सुविधा दोनों जो है एक साथ प्रदान आपको नहीं की जाएगी। अब बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉलेज अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड नहीं किए हैं तो उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन छूट रहा है, तो वो आ, ये जो है 14 दिसंबर तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कॉलेज अलॉटमेंट लेटर को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर वे अगले काउंसलिंग में शामिल होना चाहते हैं तो कॉलेज के चॉइस को बदल भी सकते हैं। अब यहाँ पर समझिए, अभ्यर्थी द्वारा कॉलेज चयन का विकल्प रीसेट करने के बाद उनके द्वारा पूर्व में किया गया नेक्स्ट काउंसलिंग या अपग्रेडेशन का विकल्प स्वतः ही रद्द कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर समझिए, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो गलती से नेक्स्ट काउंसलिंग के लिए क्लिक कर दिए थे, या फिर कह सकते हैं वो अगर अभी चाहते हैं अपग्रेडेशन का विकल्प हटा दें, तो अगर आप हटाना चाहते हैं तो आप कॉलेज रीसेट कर दीजिए, आपका विकल्प हट जाएगा। साथ ही साथ नेक्स्ट काउंसलिंग पर जो क्लिक किए थे वो भी स्वतः रद्द हो जाएगा। तो ये बहुत ही बड़ा आ, कह सकते हैं आपके लिए फ़ायदेमंद यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, तो आप इस ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपका नेक्स्ट पॉइंट है, कॉलेज का आवंटन केवल मेधा और कॉलेज चयन वरीयता क्रम के आधार पर ही होगा, तो ये तो पहले से भी है। नेक्स्ट पॉइंट है, यह अंतिम काउंसलिंग होगा जिसमें कॉलेज आवंटित होने के बाद अगर कोई स्टूडेंट एडमिशन नहीं लेते हैं तो उसको मौका अब नहीं मिलेगा। तो ये अंतिम काउंसलिंग हुआ जिसमें आवंटित होने के बाद एडमिशन लेना आवश्यक होगा, तो इस बात को ध्यान में रखिए। साथ ही साथ थर्ड राउंड यानी कि इस राउंड में अभ्यर्थी को आवंटित कॉलेज में नामांकन लेना आवश्यक होगा। इस राउंड में नेक्स्ट काउंसलिंग या अपग्रेडेशन की सुविधा नहीं मिलेगी, क्योंकि आपको पता है कि इसके बाद स्पोर्ट एडमिशन शुरू हो जाएगा। तो स्पोर्ट एडमिशन में भाग लेने के लिए आपको नेक्स्ट काउंसलिंग या अपग्रेड की सुविधा नहीं मिलेगी, तो इस बात को ध्यान में रखिए। साथ ही साथ अगली राउंड की काउंसलिंग, ऑनलाइन काउंसलिंग में जिन अभ्यर्थी को कॉलेज आवंटित कर दिया जाएगा उन्हें स्पोर्ट काउंसलिंग में जो है कोई दावेदारी नहीं बनेगी। तो यहाँ पर साफ-साफ बताया गया है, अगर आपको थर्ड काउंसलिंग में कॉलेज अलॉट हो जाएगा, अगर आप एडमिशन नहीं लेते हैं तो आपको स्पोर्ट एडमिशन में भी मौका नहीं मिलेगा। तो निश्चित रूप से इस बात को ध्यान में रखिए, कॉलेज अलॉट होने के बाद आपको नामांकन हर हाल में लेना ही होगा। तो इस तरह से दोस्तों बैक आते हैं। बैक आने के बाद बैक आने के बाद यहाँ पर जो है देख सकते हैं डिस्टेंस मोड के जो भी स्टूडेंट हैं उनके लिए भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुकी है। 14 दिसंबर से 16 दिसंबर तक टाइम दिया गया है। इस पर हम एक अलग से वीडियो बना देंगे। तो आज ही का ये अपडेट है, आप खुद से भी यहाँ पर Kosi study dot com पर विजिट करके चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ जो भी माइनॉरिटी कोटा के स्टूडेंट है उससे संबंधित भी जो है यहाँ पर नोटिस आ चुका है कि 14 दिसंबर से 16 दिसंबर तक काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं, कॉलेज को, कॉलेज के चॉइस को बदल सकते हैं। तो इस तरह से आप इसे देख लीजिए। साथ ही साथ यहाँ पर कट ऑफ रैंक भी जारी किया गया है, गवर्नमेंट कॉलेज और कंस्टिट्यूएंट कॉलेज का न्यू लिस्ट जारी किया गया है। और साथ ही साथ आप ये ज़रूर चेक कर लीजिए कि किस कॉलेज में कितना सीट खाली है। साथ ही साथ प्राइवेट कॉलेज का अलग से जो है कट ऑफ रैंक जारी किया गया है। अब यहाँ पर देखेंगे कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कहाँ कहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सेंटर बनाया गया है, कौन-कौन से कॉलेज को, उसका लिस्ट आपको यहाँ से मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर डाउनलोड कॉलेज वाइज शेड्यूल जारी किया गया है कि किस कॉलेज में यानी कि किस सेंटर पर किस डेट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, वो सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है। साथ ही साथ नोटिस जो है आपको डाउनलोड करना होगा, जो रिकाउंसलिंग के लिए जो नोटिस आएगा वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ आपको भी पता है कि 8 दिसंबर का जो काउंसलिंग शेड्यूल था उसको रद्द करते हुए जो है 14 दिसंबर को रखा गया था, तो उसके लिए आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए कि उसका नया काउंसलिंग शेड्यूल क्या है। साथ ही साथ अगर आपको बीएड कॉलेज का फीस से संबंधित कोई कन्फ्यूजन है तो आप यहाँ से क्लिक कर लीजिए। इस पर हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। फिलहाल आपको ये पता हो जाना चाहिए कि आप यहाँ से खुद से भी चेकआउट कर सकते हैं। इस पर हम इसके बाद लेटेस्ट वीडियो लाएंगे। साथ ही साथ कॉलेज अलॉटमेंट डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो निश्चित रूप से इस वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिए जिससे कि सारे स्टूडेंट को इसके संबंध में जानकारी मिल पाए। इसके संबंध में लेटेस्ट वीडियो बहुत जल्द आएगी। आप सभी इसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे कि आप सभी को नोटिफिकेशन मिलते रहे। धन्यवाद।